जैसी प्रिस्ना, आज हम सुर्य भेधी प्रनयाम करना सीखेंगे, उससे पहले हम यहाँ जानते हैं कि सुर्य भेधी प्रनयाम करने से हमें क्या लाब होता है। सुर्य भेदी प्रनयाम करने से स्वास समंदित सभी रोगनस्ट हो जाते हैं जिनको सर्दी जुकाम रहता है या फिर फेफरे से समंदित एलर्जी हो जाता है उन्हें या सुर्य भेदी प्रनयाम बहुत लाब पहुंचाता है जिनको लो बीपी की समस्या है उनके लिए तो य हराम भान होता है जो वेकटी सुस्त रहते हैं जिसके अंदर उर्जा उस्धा प्राकर्म वीर अर्ज सो्र नहीं होता है उनके अंदर सुष्ट जैसा जाता है जो चलिए हम लोग सुष्ट भ inimी कैसे क्या जाता है इस बिढ़ी को सीखते हैं. सबसे पहले हम अपना ढायना हांद उठाएंगे और दाइना हांद उठाकर यह दोनों अंगुली कोshift करेंगे. रखेंगे और अपने इस दोनों अंगली के बगल वाले अंगली से अपने बाएं भागी छित्रिका को दवाएंगे कमर गर्दन बिल्कुल सिधा रखेंगे और दाएं भागी छित्रिका से एक स्वास को भरने में 10 सकेंड लगाएंगे अब आंगुठा से अपने दाइने भाग की छितरिका को बंद कर देंगे और जो स्वांस हमने भरा है वह स्वांस को बाइन भाग की छितरिका से छोड़ देंगे फिर पुना हम दाइना से लेंगे बाइना से छोड़ेंगे दायां से लेंगे और बायां से छोड़ेंगे दायना शिदरिका से लेंगे बायां से छोड़ेंगे यह कर्म आप 10 से 15 मिनट तक पड़ते दिन कर सकते हैं अनुलोम बिलोम यह की उल्टा सुल्टा अनुलोम बिलोम का मतलब होता वो हम अपने दाइना भाग से लेते हैं बाइयां से छोड़ते हैं फिर बाइयां से लेकर दाइना से छोड़ते हैं वो अनुलोम बिलोम हो गया और यासो ये भेरी पर नयाम है इसमें हम अपने दाइने भाग की छिदरिका से लेते हैं और बाइन भाग की छिदरिका से छोड़ देते हैं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें विडियो को लाइक हुआ शेयर जरूर करें जैस्रीक्रिश्म